पुर्व केंद्री मंद्री आर्सीपी सिंग पर चंतादल युनाइटेड ने बड़ा आरोप लगाया है जेडियो का कहना है कि आर्सीपी सिंग ने पार्टी में रहते हुए करोडों रुपे की बेहसाब संपत्ती अपने और अपने परिवार के नाम कर दी बिहार जेडियो के अध्यक्ष उमिश सिंग कुश्वाह ने आर्सीपी सिंग को कारण बताओ नोटिस भेज कर अकूद संपत्तियों और अनियमितताओं पर जवाब मगा जेडियो के इस नोटिस से बिहार में खलबली मच गई, राजनीतिक हमासान पैदा हो गया, बवाल हो गया जेडियो के राश्री अध्यक्ष रहे आर्सीपी सिंग के लंबे समय से पार्टी आलाकमान से संबंध खराब चल रहे हैं इस बज़े से उन्हें राज्यसभा का टिकेट भी नहीं मिला और फिर केंद्री मंत्री का पद भी उन्हें गवाना पड़ा फिलहाल रसीपी सिंग के पास पार्टी और सरकार में कोई पद नहीं है, अब जेडियों ने तरितों ने ही उन पर गंभीर आरोप लगा है प्रदेशा अध्यक्षत्वारा आरपीसी सिंग को लिखे गई, चिठी में कहा गया है कि नालेंदा जिले के दो जेडियों नेताओं ने सबूतों के साथ उनके खिलाफ श्रिकायत की आर्सिपी सिंग ने उनके और उनके परिवार के नाम पर साल 2013-2022 के बीच अकोद, संपत्ती, अर्जित की इसमें कई तरह की आने में तताएं नजर आरेंग हैं उमेश सिंग कुश्वाहा ने आर्सिपी से कहा कि आपने मुख्यमंत्री नितीश कुमार के साथ अधिकारी और राजनीता के तौर पर काम किया दो बार आपको राज्य सभा भेजा गया, जेडियो का राश्ट्री महासचिव और फिर राश्ट्री अध्यक्ष की जिम्मिदारी दी गई, केंद्र में मंत्री के रूप में काम करने का भी मौका मिला इस दोरान सीम नितीश ने आपका पूरा सहीयोग किया, मुख्यमंत्री जीरू टॉलरेंस नीती पर काम करते हैं और इतने बड़े नीता होने के बावजूद, उन पर कोई दाग नहीं लगा और ना ही उन्होंने कोई संपत्ती बनाई है जेरियों ने अकूद संपत्ती के मामले में आर्सेपी सिंग से जवाब मागा है, प्रदेशा ध्यक्ष उमेश सिंग ने कहा कि वो जल्द से जल्द उनके और उनके परिवार से जुड़ी संपत्तियों के मामले में अपनी राय स्पष्ट करें इस नोटिस में कहा गया है कि अपता को प्लब्ध जानकारी की अनुसार आपके और आपके परिवार के नाम से साल 2013 से 22 तक अकूद संपत्ती बनाई गई है आप लंबे समय से जनता के सर्वमान नीता नितीश कुमार के साथ अधिकारी और राश्नीती कारेकर्टा के रूप में काम करते रहे हैं आपको बता दें कि RCP सिंग के बीज़पी में जाने की भी अटकले लग रही थी माना जा रहा था कि RCP सिंग जिनके रिष्टे जेडियो अध्यक्ष से सही नहीं है, साथ ही नितीश कुमार से भी खराब हो गए हैं, वो अब BGP जॉइन कर सकते हैं, खबरे इस तरह की उरती हुई कई दफे आई, हाला कि उन्होंने इस बात से हमेशा इंकार किया, अब आई है, वो खुल कर सामने आ गई है, नूटीस तो एक बहाना है, बहुत पहले से इन दोनों के बीच खटास चल रही है, अब देखना ये है क्या RCP सिंग क्या स्टेप लेते हैं, क्या वो BGP जॉइन करने की खबरों को सही साबित करते हैं, या फिर कोई और रास्ता अपन हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं, तो हमारे पेज को लाइक करें